हेलो प्रेंड मैं हूँ प्रियांका वेलकम टू माय चैनल प्रियांकापुमिक.com आज मैं बनाओंगी सावर कर्ट जो कि मैं स्क्रिम्ड मिल्क से बनाओंगी और यह बहुत ही थीक बनती है तो चलिए देखते हैं कैसे बनाते हैं सावर कर्ट बनाने के लिए यहाँ पर मेरे पास है होट मिल्क यह बहुत ही होट है और यह है वान टीस्पूम कॉर्ण फ्लावर और यह मैंने थोड़ी सी और दूद लिया है तो सबसे पहले मैं इस गरम दूद को कॉर्ण फ्लावर में थोड़ी थोड़ी करके मिला लूँगी तो कॉर्ण फ्लावर को मैंने दूद मे मिला लिया है अब मैं इसको इस हॉट वाटर में डाल दूंगी और इसको धीरे धीरे चलाते हुए मुझे इस हॉट मिल्क को लुक वर्म मिल्क में बना लेनी है तो यहाँ पर मैंने गड़ में बनाए हुए कुछ सवर कट को फेट लिये है अब इसको हम इस बोल में ट्रांसफर कर देंगे तो यहाँ पर दूद हमारा जो है वो लुक वर्म हो चुकी है यानि कि दूद उतने ही गड़म होनी चाहिए जितने में हम उन में अपने एक उंगली दबा कर रख सके तो इसमें हम थोड़ी सी पहले दूद को डाल देंगे तो हमारा जो सारे दूद है वो हम इसे दिये-दिये एड़ करतेंगे तो अभी हम इस गरम दूद को ढखकर साथ गंटे के लिए इसे गरम जगे पर रख देनी है और उसके बाद ही जब जम जाएगी तो इसे दो घंटे के लिए हम फ्रीज कर लेंगे तो फ्रेंज मेरी काट तो यहां बन चुकी है और यह बहुत ही अच्छी सेट है मैंने इसे दो घंटे तक फ्रीज भी कर लिया है तो चलिए देखते है इसके ठीकनिस कैसी है यह देखिए यह बहुत ही गाड़ी बन चुकी है इसे में स्किंड मिल्च से बनाई है फिर भी यह ऐसी बनी है तो आप भी इसे घर में बनाईए और मेरी साथ अपना एक्सपरियंस ज़रू शेयर कीजिए तो मेरी यह रेसिपी आपको पसंद आई हो तो प्लीज मेरी क्रणकभुमिक.कॉम खो सब्सक्राइब जरू कीजिए थायग्स वाचिंड माइवीटस वाचिंड माइवीडे साथ ड़को प्लीडान कर सुकरी दो नका प्लीड है नगण वाट्स कर देखिए तो अपना धाउन माइवाचिंड जैज ग्सांड माइवाचिंड आप्लीड